हेलो एवरिवन अपने पिछले वीडियोज में हम धागों के विभिन प्रकार के बारे में पढ़ चुके हैं जैसे धागे मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं साधरन धागे याने सिंपल यान्स, फैंसी या नवल्टी यान्स और तीसरे प्रकार के टेक्चर्ड यान्स या टेक्चर्ड धागे पिछले वीडियो में हमने साधारन यान्स और विभिन प्रकार के फैंसी यान्स के बारे में पढ़ा था और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं टेक्श्चर्ड यान्स के बारे में सबसे पहले हम समझते हैं कि टेक्श्चर्ड यान्स होते क्या है टेक्च्चरिंग की प्रक्रिया मूल रूप से संसलेशित रेशों में उनकी पारदर्शिता फिसलन यानि स्लिपरीनेस और पिलिंग की समस्याओं को कम करने के लिए अरब की गई थी हम यह जानते हैं कि जो भी संशलेशित रेशे होते हैं यानि synthetic fibers होते हैं वो बहुत ही चिकने, चमकीले और पारदर्शी होते हैं उनकी सतय चिकनी होने की वज़े से वो काफी slippery होते हैं यानि उनमें फिसलने की प्रवरती होती है और इसके साथ-साथ ही कुछ संशलेशित रेशे ऐसे होते हैं जिनमें pilling की समस्या भी बहुत जादा होती है pilling की समस्या मतलब सतय पर छोटे-छोटे balls बन जाना जिनने हम अगर सामाने भाशा में समझे तो sweater पर जैसे रोएं उठ जाते हैं उसी तरीके से synthetic fibers से बने हुए कपड़ों में भी कई बार छोटे-छोटे balls चैसी संरचनाई बन जाती हैं तो इन समस्याओं का समाधान करने के लिए इसके साथ-साथ कुछ और भी समस्याएं थी जैसे जो संशलेशित रेशे होते हैं उनकी अवशोशन क्षमता काफी कम होती है उनकी absorbency पूर होती है वो पसीने को या पानी को या नमी को सोख नहीं पाते और इसकी वज़े से आरामदायक नहीं होते इसके साथ-साथ ही उनकी सतह भी चिकनी होती है तो उसमें बहुत ज्यादा चमक होती है कई बार ये चमक काच से जो ग्लेयर आता है चौनधा आता है उसकी तरह से आखों को चुबने वाली होती है बहुत ही अनाकर्शक होती है, अनप्लिजन्ट होती है तो texturing या texture develop करके जो भी filament yarns है उन yarns को texture के द्वारा सतह में परिवर्तन किये जाते हैं और इस सतह में जो texture में परिवर्तन होते हैं उसकी वज़े से इनकी hygienic properties और अन्य जो गुण हैं उनको बेहतर बनाया जाता है उनको और अच्छा किया जाता है इंप्रूव किया जाता है textured yarns कभी भी staple fiber से नहीं बनते हैं बलकि इसके लिए पूरी तरह से draw की हुए या खीचे हुए filaments की जरूरत होती है और उनकी सतह को यानि surface impression को उनकी आकरती और texture को पूरी तरह से बदल दिया जाता है या change कर दिया जाता है तब साधरन filaments textured yarn के रूप में परिवर्थित हो जाते हैं तो textile fibers, संशलेशित रेशे, nylon और polyester हैं जिनको texturing के लिए काम में लिया जाता है प्रमुक रूप से textured yarn को अगर हम परिवाशा के रूप में देखें तो textured yarn किसी निरंतर filament yarn के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला जातीगत शब्द है जिसके चिकने और सीधे रेशों को किसी प्रकार के curl, coil, crimp या loop के द्वारा अपने स्थान से विस्थापित कर दिया गया हो जिसकी कारण समान filament count के साधरन धागों में अधिक आयतन और bulk दिखाई देता है इस परिभाशा का मतलब ये है कि ये एक generic term है पूरी प्रजाती के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला term है यानि कोई एक धागा नहीं है जिसे हम textured धागा कह सकते हैं या textured yarn कह सकते हैं बलकी ये धागों का पूरा एक समू है, पूरी एक प्रजाती है तो ये धागों के एक समू के लिए या कई प्रकार के धागों के लिए एक जातीगत शब्द है इसके अंदर continuous filament यान होता है continuous filament यान है और उसमें जो सीधे और चिकने रेशे होते हैं उनको हम किनी भी विधियों के द्वारा और ये विधियां मुक्य रूप से भोतिक विधियां होती हैं और रासाइनिक विधियां होती हैं तो उन सीधे filament यान्ड्स के अंदर भोतिक रूप से या रासाइनिक पदार्थों की प्रक्रिया के द्वारा या तो curls बना दिये जाते हैं, या coils, या crims, या फिर loop डाल दिये जाते हैं और उनको अपने इस्थान से displace कर दिया जाता है, अपनी जगे से हटा दिया जाता है इसके कारण जो यान प्राप्त होता है, वो textured यान कहलाता है और उसमें सेम फिलामेंट काउंट के बावजूद भी साधरन धागे में जो बल्क और आयतन नहीं होता वो बहुत कम fluffy होते हैं, बलकी नहीं होते, जबकि सेम काउंट के बावजूद उनहीं मापदंडों को लेते हुए भी यान के अंदर बलक यानि वो उभरा हुआ मोटा सा दिखाई देता है और उसमें आयतन बढ़ा दिया जाता है, फूला फूला fluffy महसूस होता है इस तरह का textured यान होता है, जबकि सामाने रूप से जो हम filament यान देखते हैं, वो एकदम चिकने चमकीली सर्फेस वाले होते हैं इन textured यान्स की खास बात ये होती है, प्रमुक विशिष्टा ये होती है, कि ये धागे अधिक खिचाव को सहन कर सकते हैं यानि इनकी stretch ability बहुत अच्छी होती है, और इनको जो विकरत किया जाता है, या ये deform किया जाता है, या साधारण filaments के अंदर जो texturing की जाती है वो प्रक्रिया, भौतिक, रासैनिक या तापिय प्रक्रियाओं के द्वारा या फिर इनके combination यानि संयोजन प्रक्रियाओं के द्वारा उत्पन की जाती है, और इसके कारण इनका जो स्वरूप होता है, इनका जो appearance होता है, वो इनके मूल स्वरूप से बिलकुल अलग या भिन हो जाता है, इस प्रक्रिया को बलकिंग कहा जाता है, अब इस बलकिंग प्रक्रिया में क्या होता है, हवा के स्थान बन जाते हैं, बलकिंग की वज़े से बीच पीच में छेद हो जाते हैं, बीच बीच में जगे बन जाती है, और उसकी वज़े से एक तो रेशों के बीच में air pockets बन जाती हैं और उन air pockets की वज़े से इनकी अवशोशन क्षमता यानि absorbency बढ़ जाती है और साथी पार गम्यता यानि permeability हवा के आने जाने की व्यवस्था भी बढ़ जाती है यानि इनको पहन कर हम बहुत comfortable feel कर सकते हैं आरामदयक महसूस कर सकते हैं यह जो bulking की प्रक्रिया है यानि इनका आयतन बढ़ाने की या volume बढ़ाने की प्रक्रिया है उसको या तो हम crimping से कर सकते हैं और crimps क्या होते हैं जैसे हमने उनी रेशे में पढ़ा था प्रक्रतिक रूप से इसके अंदर crimp बने हुए होते हैं यानि कुंडली दार या गुमावदार सनरचनाए होती हैं या फिर इसमें curl बनाए जाते हैं तो एक निश्चित अंतराल पर curls या loops बनाए जाते हैं या कभी-कभी coiling के द्वारा भी इसमें stretchability उत्पन की जा सकती है अब क्योंकि हमने अभी ये पढ़ा कि इसमें मुख्य रूप से nylon और polyester को काम में लिया जाता है textured yard के निर्मान के लिए nylon या polyester प्रमुक रूप से कम मिलिये जाते हैं तो हम ये जानते हैं कि nylon और polyester दोनों ही ताप सुनम्य रेशे हैं यानि thermoplastic रेशे हैं इसका मतलब ये है कि ताप देने पर या उश्मा के प्रभाव से ये रेशे, ये filaments बिगल जाते हैं और जिस भी अवस्था में हम इने रखें ये किसी भी शेप में ढल जाते हैं और अगर उसी शेप में हम इने ठंडा कर दें तो ये उसी शेप में पर्मानेंट हो जाते हैं ये चीज कहलाती है heat setting यानि heat के द्वारा shapes को, designs को set करना तो समाने रूप से इनका निर्मान उश्मा के प्रयोग से यानि heat setting के द्वारा किया जाता है हलांकि कभी कभी टेक्शरिंग के लिए chemical processes भी यूज किये जाते हैं 1970 के प्रारम में ज्यादा तर जो बल्क यूक टेक्शर्ड यान्स थे, टेक्शर्ड धागे थे उनका निर्मान false twist method से किया जाता था ये method हम अभी detail में आगे पढ़ेंगे इस false twist method में लंबे filaments को twist करके heat set कर देते हैं और उसके बाद थंडा होने पर untwist कर लिया जाता है और अगर twist समाप्त करने हो तो उन्हें फिर से गर्म करके और फिर थंडा कर लेते हैं तो इससे पर्मानेंट twisting उसके अंदर आजाती है जो actual twisting नहीं होती है और इसी लिए इसे कहा जाता है false twist टेक्चर्ड धागों की विशेशताएं बहुत सारे तरह के textured धागे होते हैं और textured design वस्तर की विशेशताओं में बहुत सारी variety या विविधताएं उलेखनीय विविधताएं उत्पन कर देते हैं ये इसकी जो विशेशताएं होती है या जो गुण होते हैं textured धागों के वो हमेशा ही चिकने filaments की बजाए बहुत अलग होते हैं इनमें texturing के द्वारा सबसे पहले तो sponge धागे जो भी होते हैं उनको सुन्दर बनाया जाता है यानि उनमें सुन्दरता की गुणों का समावेश किया जाता है फिर इसका एक बहुती मैतवपूर्ण देश है वो धागों को sponge जैसी quality देना इसके साथ साथी इसकी सतह के गुणों को परिवर्तित करके और रेशों के बीच बीच में स्थान देकर यानि air pockets बना करके और वस्तर की breathability यानि पारगम्यता बढ़ाई जाती है पर्मियबिलिटी बढ़ाई जाती है और इसकी वज़े से वस्तर बहुत अधिक अवशोशक और आरामदे हो जाता है इसके साथ साथी उसके अंदर इस्तिर विद्युत प्रवाह कम हो जाता है जिसकी वज़े से वस् प्रशन के द्वारा या इन आवेशों के द्वारा जब हमारे शरीर पर चिपकते हैं तो वो चिपकने की प्रवरति कम हो जाती है इसके साथ साथी टेक्शर्ड धागों से बने वस्तरों में स्ट्रेच एबिलिटी बहुत जादा बढ़ जाती है खिचाव की ख्रमता यानि यूज करना काफी आसान हो जाता है इसके साथ साथी इनको वस्तर में परिवरतन करना भी आसान हो जाता है क्योंकि टेक्शरिंग के द्वारा धागे की कताई की ख्रमता और कोहेसिवनेस तोनों बढ़ जाती हैं काफी ये अच्छे एक दूसरे के साथ में चिपकने लगते हैं या एक दूसरे के साथ में मिलकर के द्वारा बनाना वस्तर निर्मान में काफी सहायक हो जाते हैं टेक्शर्ड धागे कई प्रकार के होते हैं और प्रमुक रूप से इनको तीन ग्रूप्स में बाटा जा सकता है बल्क टेक्शर्ड यान यानि जिन में बल्क दिखाई देता हो दूसरा स्ट्रेच टेक्शर्ड यान और तीसरा है सेट टेक्शर्ड यान इस डाइग्राम में आप देख रहे हैं कि फ्लेट धागे हैं समतल और चिकने धागे हैं उनको अलग-अलग टेक्शरिंग की गई ह जैसे एक stuffer box से बनाया हुआ texture है दूसरे में आप देख रहे हैं नीचे की तरफ air jet तकनीक से बनाय हुए textured yarn है और तीसरा false twist से बनाय हुए textured yarn है तो आप इनकी तुलना कर सकते हैं कैसे यह flat yarn से या चिकने समतल धागों से different होते हैं कैसे इनके अंदर bulk add किया गया है air space या air pockets बन जैसे इनका आयतन बढ़ गया है और साथ ही यह काफी loose और आरामदे हो गए हैं सबसे पहला ग्रूप है bulk textured yarns bulk textured yarn किसी भी प्रकार के रेशों से बनाय जा सकते हैं इनको बनाने के लिए तीन प्रक्रियाएं प्रमुक रूप से काम में ली जाती हैं यानि तीन तरह की मशीनों के प्रयोग से इनको बनाया जा सकता है फर्स्ट gear crimping, सेकंड stuffer box process और थर्ड है air jet process अब इन तीनों प्रक्रियाओं के बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे पहला है gear crimping तो इस diagram में इस image में आप देख रहे हैं कि किस तरीके से गर्म गियर है और गियर के दांतों के बीच में साधरन filament को रख दिया गया है और वो filament जब गर्म गियर के बीच में से निकलता है उसके दांतों के बीच में से गुजरता है तो साधरन चिकने filament के अंदर crimping हो जाती है या crimps बन जाते हैं और इसलिए इस method का नाम रखा गया है gear crimping इस प्रक्रिया में filament यान को दो गर्म गियर के दांतों के बीच में से गुजरा जाता है जिससे धागे में गियर के दांतों जैसी सनरचना याकरती बन जाती है इनसे बनने वाले जो धाके होते हैं वो 100 टूथ के समान दिखाई देते हैं जैसा आप इसमें नीचे वाली image में देख रहे हैं इसका प्रयोग अगर ताप सुनम में रेशों के साथ में किया जाए तो क्रिम्प स्थाई हो जाते हैं हलांकि इनको किसी भी प्रकार के रेशे के साथ में यूज किया जा सकता है इस प्रक्रिया में यानि गियर क्रिम्पिंग की प्रक्रिया में हम क्रिम्प की संख्या को नियंतरित भी कर सकते हैं और दातों के साइज पर डिपेंड करता है अगर दाते बहुत बड़े बड़े हैं तो क्रिम्प्स भी बड़े और दूरी पर बनेंगे अगर दाते छोटे-छोटे हैं, फाइन हैं, तो क्रिम्प्स भी फाइन बनेंगे और फास-पास बनेंगे समाने रूप से इनका प्रयोग कार्पिट्स के लिए और उनी धागों के निर्मान के लिए किया जाता है और उन धागों से होज्यारी वस्तर बनाई जाते हैं और होज्यरी के विभिन प्रकार के ब्लाउजेज, ड्रेसेज, लेगिंग्स, लिंचरी ये सबी चीजे इनसे बनाई जाती है दूसरी विदी है स्टफर बॉक्स मेथड या स्टफर बॉक्स प्रक्रिया इस विदी से धागे में क्रिंप्स मनाई जाते हैं और प्रमुक रूप से नाइलॉन फिलामेंट्स का प्रयूक किया जाता है नाइलॉन के जो सीधे फिलामेंट्स होते हैं उनके एक सिरे को गर्म बॉक्स में डाला जाता है इस box को कहा जाता है stuffer box जैसा आप उपर वाले example diagram में देख रहे हैं सीधे filament है और सीधे filament को stuffer box में डाला जा रहा है stuffer box गर्म है और उसमें से धीरे धीरे दूसरी और से गर्म stuffer box में से filament को निकाल लिया जाता है और उसकी वज़े से इसमें crimps बन जाते हैं इस प्रक्रिया के लिए सबसे पहले सिंगल धागों को प्लाई धागे में परिवर्तित किया जाता है जिससे फिलामेंट्स एक दूसरे के साथ में जुड़े रहें अटेच रहें और स्लिपेज की समस्या इन में नहीं हो और इससे जो end product बनता है वो आप यलो कलर के धागे के रूप में देख रहे हैं ये textured yarn है जो stuffer box से बना हुआ है और इसके नीचे भी crimped yarn जो stuffer box प्रक्रिया से बना हुआ है texturing की ये विधी सस्ती होती है और इसकी speed भी बहुत अच्छी होती है अधिक गति वाली होती है और इसी लिए इस विधी का प्रयोग bulk yarn के production के लिए यानि bulking के लिए अधिक किया जाता है इस प्रक्रिया से जो textured yarn बनते हैं यानि जो crimped textured yarns होते हैं उनको carpet के लिए upholstery, sweater और knitted वस्त्र बनाने के लिए काम में लिया जाता है तीसरी विधी जो bulk textured yarns को बनाने के लिए काम में लिजाती है वो है air jet प्रक्रिया या air jet process इस विधी से loop युक्त धागे बनते हैं यानि धागों में loop आ जाते हैं filament धागों को air jet system में प्रविशित किया जाता है जैसा कि आप इन डायग्राम्स में देख रहे है air jet system के अंदर इन्हें डालते हैं feed rollers के द्वारा और draw rollers दूसरी साइड लगे होते हैं जो इन filament yarns को काफी तेजी के साथ में खीचते हैं यानि feed rollers की speed कम होती है जबकि draw rollers की speed काफी जादा होती है draw rollers तेज गती से घूमते हैं और उसके बीच में वायू के तेज जोंके airflow तेजी से इसके अंदर डाला जाता है जिसकी वज़े से filaments में loop बन जाते हैं जितनी तेज वायू प्रभाहित की जाएगी loops का आकार भी उतना ही अलग हो जाता है ये प्रक्रिया बहुत तेज गती की नहीं है और थोड़ी महंगी भी है क्योंकि इसमें time भी जादा लगता है इसमें बहुत अधिक variety या variations भी नहीं बनाये जा सकते इस विधी के द्वारा spun धागों का और रेश्मी धागों जैसी सत्य वाले filaments को बनाया जाता है करते हैं deform नहीं होते हैं या विक्रत नहीं होते हैं और इसी लिए तनाव या खिचाव के दौरान भी इनमें आकार और बल्क काफी बना रहता है और stretchability यानि खिचने की क्षमता काफी कम होती है क्योंकि loops अपनी जगे को नहीं छूड़ते हैं या अपना शेप खराब जो गेर तापसुनम्य रेशे हैं उन पर भी आसानी से बनाया जा सकता है तो ये तीनों प्रक्रियाएं बल्क टेक्स्चर्ड यान बनाने के लिए काम में ली जाती हैं गेर क्रिम्पिंग, स्टफर बॉक्स प्रोसेस और एयर जेट प्रोसेस जिनके लिए हम तापसुनम्य रेशे या गेर तापसुनम्य रेशे किसी को भी काम में ले सकते हैं इसके आगे के प्रोसेस को हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे